सफ़ेद चना मसाला बनाने के लिए कढ़ाई को रख लेते हैं मीडियम फ्लेम पर। इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच तेल। तेल गरम हो जाए तो डालेंगे एक चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच डालेंगे Ajwain. ज़ीरा और Ajwain चटक जाए इसके बाद दो मीडियम साइज़ की प्याज बारीक चॉप करके डाल लेते हैं। साथ ही डालेंगे दो से तीन हरी मिर्चें बारीक चॉप की हुई। अब प्याज को फ्राई करना है, गोल्डन कलर नहीं लाना है, बस हल्की गुलाबी हो जाए प्याज। इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं दो कप उबले हुए सफ़ेद चने। चनों को आप प्याज के साथ चलाते हुए हमें पका लेना है दो से तीन मिनट के लिए। फिर मसालों में इसमें डालना है एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, एक चम्मच है भुना कुटा हुआ ज़ीरा, एक चम्मच है सफ़ेद मिर्चों का पाउडर, एक चम्मच है चाट मसाला, नमक आधा चम्मच डाल लेते हैं। और अब फिर से मसालों को चलाते हुए चने के साथ हमें भून लेना है। मीडियम फ्लेम पर फिर से इसे दो मिनट के लिए भूनेंगे। फिर हमें इसमें डालना है दो मीडियम साइज़ के टमाटर बारीक चॉप किए हुए। अब टमाटर को चलाते हुए पकाएंगे। टमाटर सॉफ्ट हो जाए इसके बाद करीब मुट्ठी भर चने हैं, इन्हें हम इस तरह से मैश कर लेंगे। चनों को इस तरह से जब हम मैश करेंगे तो चने और भी ज़्यादा मसालेदार और बहुत ही टेस्टी लगेंगे। तो चनों को मैश करने के बाद फिर से इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं। अब थोड़े से धनिया के पत्ते डालकर मीडियम फ्लेम पर इसे चलाते हुए पकाएंगे, धनिया के पत्ते सॉफ्ट होने तक। मसालेदार चना मसाला बनकर रेडी हो गया है। सर्व कर लीजिए इसे टमाटर, प्याज और बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्तों के साथ।